जय श्री राम दोस्तों। दोस्तों, घरों में shoe rack होता है जिसमें बहुत सारे अलग-अलग तरह के shoes रखे जाते हैं। कुछ लोग shoe rack को घर के दरवाजे के पास रखते हैं तो कुछ लोग इसे दरवाजे से थोड़ी दूरी पर रखते हैं। लोग अलग-अलग मौक़ों पर अलग-अलग जूते पहनते हैं और इसी वजह से घरों में shoe rack रखा जाता है। घर के फर्नीचर का एक हिस्सा होता है shoe rack, इसीलिए vastu shastra के अनुसार shoe rack की ऊंचाई भी vastu के हिसाब से ही होनी चाहिए। जूतों का संबंध पृथ्वी तत्व से होता है, इसीलिए इस बात का ध्यान रखना अति आवश्यक है कि shoe rack की ऊंचाई फर्श से छत तक की ऊंचाई का एक तिहाई से ज़्यादा ना हो। अगर इससे ज़्यादा ऊंचाई वाला shoe rack है तो यह परिवार के सदस्यों के स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है। vastu के अनुसार shoe rack या शू कैबिनेट हमारे घर के फर्नीचर का एक अहम हिस्सा बन गया है। आज हम आपको shoe rack रखने के vastu shastra में बताए गए नियमों के बारे में बताने जा रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं Lalit शर्मा आपका अपने YouTube channel all problems one solution में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम shoe rack से संबंधित vastu tips आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर महत्वपूर्ण वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, shoe rack रखने की आदर्श दिशाएं पश्चिम या दक्षिण पश्चिम के कोने हैं। इसे कभी उत्तर, दक्षिण, पूर्व या पूर्व की दिशाओं में नहीं रखना चाहिए। घर की एंट्रेंस उत्तर या पूर्व में है तो shoe rack को इस इलाके में कभी ना रखें। अगर ऐसा संभव नहीं है तो इसे घर के बाहर रखें। शू कैबिनेट को कभी बेडरूम, किचन या उस रूम में नहीं रखना चाहिए जहां पूजा होती हो। बेडरूम में shoe rack रखने से शादीशुदा ज़िंदगी पर नकारात्मक असर पड़ता है। खुले हुए shoe rack की जगह बंद शू कैबिनेट लाने की सलाह दी जाती है क्योंकि यह घर में नकारात्मकता फैलाता है। खुले हुए shoe rack कभी भी अपने घर में ना रखें। अगर आप अपने बेडरूम में जूते रखते हैं तो ऐसा करने से आपको बचना चाहिए। जूतों को बेडरूम में रखने से उत्पन्न होने वाली नेगेटिव एनर्जी आपके वैवाहिक जीवन में गलत प्रभाव डालती है। shoe rack को कभी भी रसोई घर या पूजा घर के पास नहीं रखना चाहिए। अगर रसोई घर के पास shoe rack रखा जाता है तो इससे घर की परिवार के सदस्यों को बीमारियां हो सकती है, जबकि shoe rack को पूजा घर के पास रखना भगवान का अपमान करना माना जाता है। यदि घर में जूते चप्पल बिखरे हुए पड़े रहते हैं तो ये घर के सदस्यों में आपसी संबंध खराब करते हैं। इसीलिए घर में सही दिशा में सही स्थान निर्धारित कर एक ही जगह पर जूते चप्पल रखे होने चाहिए। अगर रहने का एक ही कमरा है तो ध्यान रखें कि कमरे की उत्तर या पूर्व की दीवार के पास जूते चप्पल संग्रह ना करें। जिस अलमारी में आपका लोकर है या परस है या धन का संग्रह करते हैं, उस अलमारी के नीचे के खाने में जूते चप्पल का रैक कभी ना बनाएं, वरना लक्ष्मी जी रूठ जाएंगी व धन का नाश होना शुरू हो जाएगा। जिस बेड पर आप सोते हैं उसके नीचे भी जूते चप्पल इकट्ठे ना होने दें, नहीं तो स्वास्थ्य में कमी के साथ साथ आपसी संबंधों में भी खटास पैदा हो जाती है। यहाँ भी ध्यान रखना चाहिए कि जन्मदिन, वैवाहिक वर्षगांठ या अन्य शुभ अवसर पर आप अपने मित्रों रिश्तेदारों से कुछ उपहार ले सकते हैं, परंतु भूल कर भी जूते उपहार में ना लें और ना ही किसी को उपहार में दें, नहीं तो आर्थिक समस्या आनी शुरू हो जाती है। घर में फैले जूते खासकर मुख्य द्वार के आसपास घर में झगड़ा पैदा कर सकते हैं। जूतों को हमेशा सही तरह से रखें और उन्हें कभी अव्यवस्थित तरीके से ना छोड़ें। यह घर में नकारात्मक ऊर्जा लाता है। खुले हुए shoe rack की जगह बंद शू कैबिनेट लाने की सलाह दी जाती है, क्योंकि यह घर में नकारात्मक फैलाने से रोकता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो shoe rack से संबंधित। अगर आप अपने घर से जुड़े और भी vastu tips जानना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपका घर भी vastu आधारित हो जाए, तो आप हमें हमारे नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। आपको हमारे नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। जय श्री राम दोस्तों।